नमस्कार तोस्तों आप देख रहे हैं हमारा यूटूब चैनल चरहट के आज मैं आपके लिए एक और बहुत बढ़िया टॉपिक लेकर आया हूँ महिलाएं क्यों लगाती हैं माथे के बीच में बिंदी जानिये रहस्य दोस्तों मैं आपको सबसे पहले बताना चाहूँगा कि अगर आपने हमारे यूटूब चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें क्योंकि हम इसमें बहुत बढ़िया टिप्स और जानकारी लेकर आते हैं जो आपके लिए काफी फायद प्रमपरा में बिंदिया का इस्थान सिरोधर है सोला स्रंगारों में से एक बिंदिया जिसके बिना नारी का रूप अधूरा है देखने में छोटी पर एक बिंदिया नारी का रूप नारी के रूप को जो निखार दे सकती है वैसायद ही कोई दूसरी दे स्वभाग्य चि की दिष्टी से देखा जाए तो बिंदी का संबंध हमारे मन से जुड़ा हुआ है ललाट पर जहां बिंदी लगाई जाती है वहीं हमारा आग्या चक्र इस्थित होता है यह चक्र हमारे मन को नियंतरित करता है बिंदी लगाने के कुछ प्रमुकलाब भी है जो इस प्रकार ह यह इस्थान हमारे मन को नियंत्रित करता है और जब भी मन को एकग्र किया जाता है तो आग्या चक्र पर ही दवाव दिया जाता है इसी आग्या चक्र पर इस्त्रियां बिंदी लगाती हैं ताकि उनका मन एकग्र रहे दूसरा एक्यूप्रेसर के अनुसार माथे के बीचों बीच नसों और रख्त का अभी सरन होता है बिंदी लगाने से उस जगे दवा पड़ता है और सिर दर्द में आराम मिलता है माथे का केंद्र बिंदू आपकी आँखों की मास पेसियों से जुड़ा होता है जब हम बिंदी लगाते हैं तो माथे से उसका साकारात्म का सर आँखों पर भी पड़ता है आयूरवेद कहता है बिंदी लगाना ना केवल मस्तक में सांती एवं सीलता के लिए महत्रकूर माना गया है बलकि यह गोर श्रम तूर करने और अच्छी नीद के लिए भी जरूरी है शिरोधरा विधी में भी इस बिंदू पर दवाव बनाकर अनिद्र की समस्या दूर की जाती है इसलिए बिंदी का हमारे सास्त्रों में भहुत महत्वे दिया गया है दोस्तों अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया हो या आपको से कुछ जानकारी मिली हो तो हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले और यदि आपका कोई सवाल या सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखे और इसी तरह की बढ़िया और जानकारी युक्ति वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और अपने दोस्तों को शेयर करना ना भूले क्योंकि उनके पास भी अधिक से अधिक जानकारी पहुंच सके धन्यवाद